क्या आप ACIDITY और GAS की समस्या से परिशान हैं? क्या आप अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ होते हुए भी ना होने के समान हैं? क्या आप कभी दिल करता है उनको देखकर चटपड़ी और मसालेदार चीज़ें खाने कर लेकिन आप खा नहीं सकतें? तो आज हम आपको बताएंगे कि ACIDITY से कैसे चुटकारा पाएं? हेलो दोस्तों स्वागत है आप सब का हमारे YouTube चैनल Life AX पे आज हम आपको बताएंगे ACIDITY और GAS से चुटकारा पाने के कुछ असान गिरेलों नुष्खे दोस्तों बरी और अनियमित चीवनशैली के कारण पेट की समच्या आम हो चली है आम तोर पर तली, बुनी और मसालेदार खाने का सेवन करने के कारण ACIDITY की समच्या होती है खाने का एक समय निर्दारित भी नहीं होता है जो ACIDITY का एक में कारण बनता है पेट में जब सम्वाने से दिक मातरा में एसिड निकलता है तो उसे एसिडिटी कहते हैं आईए हम आपको कुछ ऐसे ग्रेलू उपाई बताते हैं जिनको अपना कर आप एसिडिटी से चुटकार आपा सकते हैं तो यह हैं एसीडिटी को दूर करने के ग्रेलों नुसके नमबर एक एसीडिटी होने पर मुलेटी का चूरन या काड़ा बना कर उसका सेवन करना चाहिए इससे एसीडिटी में फाइदा होता है नमबर दो, नेम की चाल का चूरन या रात में बिगो कर रखी चाल का पानी चान कर पीना चाहिए ऐसा करने से एसीडिटी ठीक हो जाती है नमबर तीन, एसीडिटी होने पर त्रिफला चूरन का प्रियोग करने से पाइदा होता है त्रिफला को दूद के साथ पीने से एसिडिटी समाप्त होती है नमबर चार दूद में मनका डाल कर उबालना चाहिए इसके बाद दूद को ठंडा करके पीने से पाइदा होता है और एसिडिटी ठीक हो जाती है नमबर पाँच एक गिलास कुनगुने पानी में थोड़ी सी पीसी काले मिर्च तथा आदा निम्बू निचोर कर नियमी रूप से सुगर पीने से लाब होता है नमबर चे सोफ आवला और गुलाब के फूलों का चूरन बना कर उसे सुबे शाम आदा आदा चम्रच लेने से एसीडिटी में लाब होता है नमबर साथ एसीडिटी होने पर सलाद के रूप में मूली खाना चाहिए मूली काट कर उस पर काला नमक तथा काली मिर्च छिड़क कर खाने से फाइदा होता है नमबर आठ जाइफल तथा सोट को मिला कर चूरन बना लीजिए इस चूरन को एक एक चुटकी लेने से एसीडिटी समाप्त होती है नमबर नौ एसीडिटी होने पर कच्ची सौफ चबानी चाहिए सौफ चबाने से एसीडिटी समाप्त हो जाती है नमबर दस अद्रक और परवल को मिला कर काड़ा बना लीजिए इस काड़े को सुबह शाम पीने से एसीडिटी की समस्या समाप्त होती है 11. सुबह सुबह खाली पेट गुनगुना पानी पीने से एसिडिटी में फाइदा होता है 12. नारियल का पानी पीने से एसिडिटी की समस्या से छुटकारा मिलता है 13. लोंग एसिडिटी के लिए बहुत फाइदेमंद है एसिडिटी होने पर लोंग चूसना चाहिए हर रोज खाने के बाद इस पानी का सेवन कीजिए, एसीडिटी में बेहत फाइदा मिलेगा। दोस्तों ऐसेडिटिकी समस्या खानika पान के कारण जादा होती है। इसलिए जादा ग्रिश्ट बोजन करने से परहेज करना चाहिए। ऐसेडिटिकी के समय रात को सोने से 3-3 गंटे पहले डिनर कर लेना चाहिए.. जिससे खाना अच्छे से पच्छ सके तो दोस्तों ये है ACIDT से चुटकारा पाने के कुछ असान ग्रेलो नुस्के आप भी इन नुस्कों को अपनाए और ACIDT से राहत पाए आप इस जानकारी को अपने तक ही सीमित ना रखें बनके अपने मित्रों और समंधियों से भी शेयर करें इन नुस्कों को अपनाने के बाद भी अगर आपको ACIDT की समस्या हो रही है तो आप चिकिस्टक से संपर्क अवश्य कीजिए अगर आपको हमारी वीडियो फाइदेमंद लगे तो इसे शेयर जरूर कीजिए लाइक और कमेंट करके अपना फीड़बेक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना ना भूले हम जल्दी मिलेंगे आपको एक नए वीडियो के साथ थैंक्स पूर वाचिंग